नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं नेहा परिहार। शुरू करते हैं UP फटाफट। कानपुर विकास प्राधिकरण सीमा अंतर्गत आने वाले जोन फोर में केडीए ने एक परिवार को घर से बाहर निकाल दिया, जिसके बाद बेघर हो चुके परिजन केडीए के उपाध्यक्ष आर के सिंह के बंगले के बाहर न्याय की गुहार लगाने पहुंचे। केडीए अपर सचिव डॉक्टर गुड़ाकेश शर्मा मौके पर पहुंचे और ठंड से कांप रहे बच्चों को देखकर उनका दिल पसीज गया, जिसके बाद तत्काल कॉलोनी को सील मुक्त कराने का आदेश देते हुए पीड़ित परिवार को एक माह की मोहलत दी है। कानपुर धान क्रय केंद्र पर उस समय अफरा तफरी मच गई जब जिलाधिकारी ने अचानक केंद्र का औचक निरीक्षण किया। जिलाधिकारी के औचक निरीक्षण के दौरान जहां अभिलेखी कमी पाई गई, वहीं किसानों ने 200 से 250 प्रति बोरी अवैध वसूली की शिकायत भी की। किसानों की शिकायत पर जिलाधिकारी ने घाटमपुर धान क्रय केंद्र के दो कर्मी के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करते हुए जेल भेजने का आदेश भी दिया है। आपको बता दें कि धान क्रय केंद्र से अवैध वसूली की शिकायतें आम हो चुकी हैं। अमरोहा के राजापुर में हाईवे पर घने कोहरे के चलते एक साथ कई वाहन आपस में भिड़ गए। उसकी वजह से काफी देर तक यातायात बाधित रहा और वहां पर जाम की स्थिति बनी रही। मौके पर पहुंची पुलिस ने बड़ी मुश्किल से किरण की मदद से क्षतिग्रस्त हुए वाहनों को वहां से हटवाया, जिसके बाद यातायात दोबारा से शुरू हुआ। वहीं घायलों को इलाज के लिए भेज दिया गया है। ग्रेटर नोएडा में राजा अर्बन डेवलपमेंट की ओर से मास्टर प्लान दान किया है। इससे सरकार ने भी स्वीकृति दे दी है। यमुना प्राधिकरण की तरफ से 121 हेक्टेयर जमीन जो हेरिटेज कॉरिडोर के लिए स्वीकृत की गई है और 109 हेक्टेयर जमीन रिवर फ्रंट के लिए तैयार की गई है। कुल मिलाकर 840 हेक्टेयर जमीन हेरिटेज सिटी के डेवलपमेंट के लिए रखी गई है। ललितपुर के मेहरौनी कोतवाली में एक हिरन अचानक से कुएं में गिर गया, जिसे बचाने के लिए काफी संख्या में ग्रामीण इकट्ठा हो गए। कड़ी मशक्कत के बाद हिरन को कुएं से बाहर निकाला गया और उसकी जान बचाई गई। घटना की सूचना पाकर कोतवाली मेहरौनी के उप निरीक्षक भी मौके पर पहुंचे और हिरन को ग्राम प्रधान को सौंप दिया गया। इसके बाद फोन पर वन विभाग को इसकी सूचना दी गई और हिरन को वन विभाग के सुपुर्द कर दिया गया। यूपी के फतेहपुर में एक शराबी पिता का अमानवीय चेहरा सामने आया है। बिंदकी कोतवाली लंका रोड मोहल्ले में अपने मूक बधिर चार साल के मासूम को शराबी पिता छोड़कर चला गया। तीन दिन से भूखा प्यासा तड़पता देख मोहल्ले वालों ने बच्चे को देखकर पुलिस को सूचित किया, जिसके बाद पुलिस ने बच्चे को चाइल्ड हेल्प डेस्क को सूचना देकर बच्चे को उनकी देखरेख में छोड़ दिया है। वहीं फतेहपुर के ललौनी में एक और रिश्ते को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है, जहां रिश्ते में सगे मौसा ने छह साल की मासूम बच्ची को घर में टॉफी देने के बहाने बुलाया और उसके साथ रेप जैसी घिनौनी घटना को अंजाम देने की कोशिश की। हालांकि बच्ची की चीख पुकार करने के बाद स्थानीय लोगों ने आरोपी को पकड़ते हुए उसकी जमकर पिटाई कर दी और पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद बच्ची के पिता की तहरीर पर पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
अलीगढ़ में एक महिला को गोली मार दी गई। वारदात के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। महिला को घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना थाना दादरो इलाके की है। घायल युवती की मां का आरोप है कि गांव के ही एक युवक ने उसकी बेटी को पकड़कर पहले तो जबरन बलात्कार करने का प्रयास किया, लेकिन जब युवती ने इसका विरोध किया तो युवक ने गुस्से में आकर युवती को गोली मार दी और धमकी देते हुए मौके से फरार हो गया। UP फटाफट में बस इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।